सावधान परियों, bhayankar pari के इस अगले बार को सहने के लिए तैयार हो जाओ। बुराई के इस अगले खेल की शुरुआत हो चुकी है। इस बार तो जीत का मजा भी दुगना होगा।
आप सबको ये जानकर हैरानी होगी, बल्कि हैरानी नहीं, बहुत बड़ा झटका लगेगा ये जानकर कि दुनिया के 7 अजूबों में से एक भारत की शान ताजमहल आज अचानक गायब हो गया है।
क्या ताजमहल गायब हो गया है? मैंने कुछ गलत सुना होगा।
आपको अपने कान चेक करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपने बिल्कुल ठीक सुना है। ताजमहल अपने शहर, अपनी जगह आगरा से गायब हो गया है। कब, कहां, किसने, कैसे ताजमहल को गायब किया है, ये अभी तक पता नहीं चल पाया है।
बापूजी, माँ, स्मिता, बच्चों, अरे जल्दी आओ।
महेश, क्या हुआ?
बापूजी, ताजमहल गायब हो गया है।
क्या
क्या हुआ? हाय हाय, बापूजी अटक गए।
बापूजी छोड़ो, मैं अटक नहीं गया हूँ, शॉक्ड हो गया हूँ।
पर ऐसी कौन सी खबर सुनी क्या आप ऐसे ब्लॉक हो गए?
अरे माँ, आप बताइए।
तू बता।
बताइए ना बापूजी।
तू बता।
बापूजी मैं कह रहा हूँ, आप बताइए ना, आपकी पत्नी, आप बताइए।
तुम्हारी माँ है ना, तुम बताओ।
हाँ करेक्ट। माँ, ताजमहल गायब हो गया है।
हाँ हाँ, क्या?
हो गए ना तुम सब भी शॉक।
ताजमहल गायब हो गया। मजा आया, मजा आया।
पर ऐसा कौन कर सकता है?
महेश।
मैं कैसे? स्मिता, तुम मुझ पर शक कर रही हो?
अरे मैं ये कहना चाह रही हूँ कि आपको पक्का यकीन है कि ताजमहल गायब हो गया?
हाँ हाँ, मैंने मेरी आंखों से देखा है। देखो टीवी में, देखो देखो।
लेकिन ताजमहल ऐसे कैसे गायब हो सकता है? वो खिलौना थोड़ी ना है कि कोई उसे उठाकर ऐसे यहाँ से वहां लेके जा सके।
हाँ?
वो तो पता नहीं है, लेकिन ये बात कंफर्म है कि ताजमहल गायब हो गया है।
पहले मैदान गायब हो गया और अब ये ताजमहल गायब हो गया। bhayankar pari जरूर कुछ भयानक चाल चल रही है।
ये सब क्या हो रहा है?
मानव,
जैसे उस गैस के गुब्बारे मोंटू ने मुझसे वो ग्राउंड छीना है, उसी तरह मैदान खुद मोंटू के नीचे से हट जाए।
अब ये दरवाजा टूट कर ही खुलेगा, टूट कर ही खुलेगा। अभी देखो मेरी साइकिल कैसे मुझे हवा में उड़ा कर लेकर जाएगी।
मेहर, तू 2 मिनट अपने ताजमहल को भूलकर मेरी बात नहीं सुन सकती? कल हमें पनिशमेंट मिलेगी, वो भी इस ताजमहल की वजह से।
ताजमहल, ताजमहल, ताजमहल। इससे अच्छा होता कि ताजमहल ही गायब हो जाता। मैदान खुद मोंटू के नीचे से हट जाए। अब ये दरवाजा टूट कर ही खुलेगा। इससे अच्छा होता कि ताजमहल ही गायब हो जाता। अब ये दरवाजा टूट कर ही खुलेगा। इससे अच्छा होता कि ताजमहल ही गायब हो जाता। अब ये दरवाजा टूट कर ही खुलेगा।
एक एक करके सब कुछ वैसे ही हो रहा है जैसा मैं कह रहा हूँ। इसका मतलब ताजमहल भी मेरी वजह से ही गायब हुआ है। लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? कैसे?
मानव, मानव,
इधर
क्या हुआ मानव? तू ठीक तो है ना? तू ऐसे भागकर रूम में क्यों आ गया?
कुछ भी ठीक नहीं है मेहर,
क्या हुआ मानव, मुझे भी बता, तू ऐसे घबरा क्यों रहा है?
क्योंकि मेहर मैं जो कुछ भी कह रहा हूँ वो सब कुछ सच हो रहा है।
क्या मानव तू भी, हम जो भी बोलते हैं वो सच ही बोलते हैं।
अरे मैं सच नहीं बोल रहा हूँ।
मानव, तू कब से झूठ बोलने लग गया? Very bad Manav, very bad.
Mehar, तू मेरी बात ध्यान से सुन। हम जो भी चीज बोलते हैं वैसे वो सच में तो नहीं हो जाता ना?
मानव, अगर सच्चे दिल से कुछ कहेंगे तो वो सच हो भी जाता है।
मेहर, मैं क्या बोल रहा हूँ और तू क्या समझ रही है? तुझे याद है ना मैं तुझे शाम को कुछ बताने वाला था?
हाँ।
और वो चीज ये है, आज मेरे साथ सारी चीजें अजीब अजीब सी हो रही है। मैं जो भी चीज कह रहा हूँ वो सब कुछ सच हो रहा है।
मुझे लगता है कि वो ताजमहल भी उसी की वजह से गायब हुआ है।
क्या?
हाँ।
हाँ सर, हमने आगरा और दिल्ली पुलिस से भी बात की है।
हम पूरी कोशिश कर रहे हैं सर, हम जल्द से जल्द पता लगा लेंगे।
अच्छा हुआ तुम आ गए बालवीर। ताजमहल के गायब होने से हम सब बहुत ही परेशान हैं।
परेशानी की बात तो है ही, क्योंकि ये सब कैसे हुआ और किसने किया इसके बारे में मुझे अभी तक कुछ पता नहीं चला है।
हमने भी पूरी कोशिश की है बालवीर, लेकिन हमारे हाथ कुछ नहीं लगा। कुछ करो बालवीर। ताजमहल कोई साधारण स्मारक नहीं है, पूरे विश्व में मशहूर है, हमारी देश की शान है।
हाँ, और इसी आन और शान के लिए मैं ताजमहल को वापस लेकर आऊंगा। पर ऐसा लग रहा है कि जैसे ताजमहल गायब हुआ वैसे हमारे देश की चमक भी गायब हो गई है।
हाँ बालवीर, ताजमहल का गायब होना हमारे देश की पहचान पे एक आक्रमण है, इसीलिए देशवासी भी दुखी है। सोचो, अगर ताजमहल ही नहीं होगा तो हमारे देश के बच्चे ताजमहल के इतिहास के बारे में कभी नहीं जान पाएंगे।
आप चिंता मत कीजिए, मैं विश्व के 8 अजूबों में से एक ताजमहल को वापस लेकर आऊंगा और अपराधियों को कड़ी से कड़ी सजा दूंगा।
Thank you Baalveer, मुझे पूरी उम्मीद है कि तुम हम देशवासियों को निराश नहीं करोगे और हम सबके चेहरे पर खुशियां लेकर आओगे।
ऐसा कैसे हो सकता है मानव कि तू जो भी बोल रहा है वो सब सच हो रहा है?
मुझे नहीं पता मेहर, लेकिन हो ऐसा ही रहा है।
देख मानव, ये बात तूने मुझे तो बता दी, लेकिन बाहर किसी को मत बताना, वरना वरना
वरना वरना
<laughs> वरना क्या, लोग तुझ पे हंसेंगे। और क्या ऐसा हो सकता है क्या कि तू जो भी बोलेगा वो सच हो जाएगा?
नहीं।
देखा, तू खुद मान रहा है कि ऐसा नहीं हो सकता।
ऐसा नहीं होता, लेकिन ऐसा मेरे साथ हो रहा है। मेहर, मैं सच कह रहा हूँ, मेरी बात मान।
चल।
अब इतनी रात को कहाँ चले?
अरे मानव, मेरा मतलब है कि चल, मान लेती हूँ, लेकिन तब जब मैं खुद अपनी आंखों से देखूंगी।
ठीक है, बोल, मैं क्या गायब करूं, बोल। चल।
हाँ, दादाजी का अटकना।
चीज चीज बोल।
हाँ, ये दो बेड गायब कर दे,
फिर तो तू नहीं देखेगी।
हाँ, मैं मम्मी को बोल दूंगा कि तूने मुझे बोला ये दोनों बेड गायब करने को, और फिर मैं गायब कर दूंगा, और फिर मम्मी और दादी तुझे घर से गायब कर देंगी।
हाँ, फिर तो ये बेड यही ठीक है। फिर क्या गायब करें?
हाँ, ये डॉगी गायब कर देते हैं।
नहीं, ये डॉगी नहीं, ये मेरा फेवरेट है। हाँ, ये जिराफ गायब कर दे।
नहीं, ये मेरा फेवरेट है।
अरे यार, फिर क्या गायब कर रहे? Flower vase.
मैं दिखाता हूँ। फ्लावर वास गायब हो जा। सॉरी, शायद से इसने ठीक से सुना नहीं, मैं फिर से बोलता हूँ। फ्लावर वास गायब हो जा। सॉरी, एक बार फिर से प्लीज। फ्लावर वास गायब हो।
बस बहुत हो गया मानव, मुझे और उल्लू मत बना। मैं बल्लू की तरह लल्लू नहीं हूँ, समझा?
मैं सुनता हूँ। मैं कब से तुझे कह रहा हूँ फ्लावर वास गायब हो जा, गायब हो जा, गायब हो जा।
रानी परी,
क्या हुआ बालवीर, इतने चिंतित क्यों हो?
रानी परी, पृथ्वी लोक से ताजमहल गायब हो गया है।
क्या?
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 हाँ।
ये कैसे हो गया? ये तो ठीक नहीं है। ताजमहल कोई साधारण स्मारक नहीं है, पृथ्वी लोक पे 8 अजूबों में से एक है।
ताजमहल जैसे ऐतिहासिक स्मारक का गायब होना किसी नए और बड़े खतरे की ओर इशारा कर रहा है रानी परी।
पता नहीं कि ये पहला और आखिरी स्मारक गायब हुआ है या एक नई शुरुआत है। हमें तो ये सोचकर डर लग रहा है कि इसी तरह ये सब गायब ना होते रहे।
रानी परी, हमें जल्द से जल्द अटकाती और भटकाती परी को यहाँ बुलाकर सत्य की जांच कर लेनी चाहिए।
बिल्कुल सही कहा आपने। अटकाती भटकाती परी को यहाँ बुलाया जाए।
खुश रहो रानी परी।
खुश रहो अटकाती भटकाती परी।
अच्छा हुआ आप स्वयं यहाँ आ गए, हम आपको बुलाने ही वाले थे क्योंकि पृथ्वी लोक से ताजमहल गायब हो गया है।
और ये कार्य जरूर bhayankar pari ने ही किया होगा।
आपका अंदेशा बिल्कुल सही है रानी परी। ये सारा कार्य bhayankar pari का ही रचाया हुआ था और इसीलिए हम दोनों ये बात बताने यहाँ आए थे।
हाँ रानी परी, पर उसने ये कार्य किसी तीसरी शक्ति की मदद से किया है।
तीसरी शक्ति?
कौन सी तीसरी शक्ति?
अटकाती परी, आप जरा विस्तार से बताइए ना।
अटकाती परी, क्या आप जानती हैं कि वो तीसरी शक्ति कौन है?
नहीं,
पर हमें इस बात का पूरा यकीन है क्योंकि भयंकर परी और तौबा तौबा दो पल के लिए भी भयानक लोक से बाहर नहीं गए और ना ही उन्होंने अपनी शक्तियां बाहर भेजी।
और फिर अचानक से हमने हमारी दूरबीन से देखा कि ताजमहल भयानक लोक में आ गया था। और ये देख के तो हम भी हैरान हो गए कि ताजमहल भयानक लोक में कैसे, इसीलिए हम यहाँ पे आ गए।
और हमने भयानक लोक में प्रवेश करने की कोशिश भी की, पर हम कर नहीं पाए क्योंकि भयंकर परी ने भयानक लोक में सुरक्षा कवच बना रखा है।
पर परियों, भयंकर परी की मदद कर कौन सकता है?
वो तीसरी शक्ति कौन हो सकती है?
आप दोनों।
डूबा डूबा
मतलब है मेरे कि आप दोनों बजाय सवाल पूछने के हमसे क्यों नहीं पूछते सीधे भयंकर परी से ये सवाल कि है कैसे चुराया उसने ताजमहल?
डूबा डूबा।
विराम। डूबा डूबा एक, ये समय नहीं है इन बातों का।
कीजिए माफ हमें रानी परी और नाराज ताराज परी।
इस बार एक नया रास्ता चुना है भयंकर परी ने हमें भ्रमित करके अपने खतरनाक खेल को पूरा करने का, लेकिन हम उसका ये खेल यहीं समाप्त कर देंगे। अटकाती परी, भटकाती परी, आप यहां से जाइए और भयानक लोक की निगरानी को बढ़ा दीजिए और हमें पल पल की खबर दीजिए।
जी रानी परी।
रानी परी, इस बार भयंकर परी के बुने हुए जाल में हम सब फंस रहे हैं। हम उसके शातिर चाल को भाप भी नहीं पा रहे हैं और इसीलिए मुझे डर है कि जब तक हम उसके खेल को समझे तब तक कहीं देर ना हो जाए और भयंकर परी अपनी इस चाल में कामयाब हो जाए।
परी भयंकर, दिख रहा है मुझे आपके खुशी के पीछे आपका कोई बड़ा भयानक खेल। सच सच बताना परी भयंकर, चाहते क्यों है आप चुराना ऐतिहासिक स्मारक पृथ्वी लोक से?
कितनी बार कहूं तौबा तौबा, मैं पृथ्वी का इतिहास मिटाना चाहती हूँ।
<laughs> हूं नहीं मैं बेवकूफ आपकी।
<laughs> नाराज ताराज परी की तरह रह रह के आपके साथ जानने लगा हूं मैं आपकी शातिर चालें। वो जानता मैं कि नहीं करती आप कुछ भी बिना अपने फायदे के। तो बताइए, है क्या राज आपका इन ऐतिहासिक स्मारक को चुराने के पीछे?
मानना पड़ेगा तौबा तौबा कि तुम्हारी अक्ल तुम्हारे कद से आखिर बढ़ ही गई।
हाँ, है ठीक है ठीक, शुक्रिया तारीफ करने के लिए, पर है नहीं है मेरे सवाल का जवाब परी भयंकर।
ठीक कहा तुमने तौबा तौबा। इन स्मारकों को हासिल करके मैं सबसे ज्यादा शक्तिशाली और ताकतवर बनना चाहती हूँ, और उसके लिए मुझे 3 ऐतिहासिक स्मारकों की जरूरत है। ताजमहल, जल महल और कुतुब मीनार।
ऐतिहासिक स्मारकों से शक्ति बनाएंगे कैसे? पत्थर के स्मारक आपको शक्तिशाली?
इन पत्थर के स्मारकों में छिपी है पत्थर सी मजबूत शक्ति। कई सालों से हर बदलते समय चक्र में, शुभ काल में, पवित्र तारों की दशा में एक ही जगह पर दिन रात रहते हुए इन ऐतिहासिक स्मारकों ने बहुत सारी ऊर्जा अपने अंदर संभाली है। मुझे वही ऊर्जा उनसे चाहिए।
अरे ऊर्जा से क्या होगा, शक्तियां तो है आपके पास पहले से ही बहुत
हाँ, पर यह ऊर्जा खास है। इन पत्थरों में समाई हुई ये ऊर्जा जब इनसे निकलकर मेरे शरीर में जाएगी तो मेरा शरीर भी पत्थर की तरह और मजबूत और शक्तिशाली हो जाएगा। इतना शक्तिशाली कि रानी परी और बालवीर चाहे कुछ भी कर ले, मेरा बाल भी बांका नहीं कर पाएंगे।
है।
मैं अमर और अभेद हो जाऊंगी,
लेकिन ये ताजमहल, जल महल, कुतुब मीनार ही क्यों?
क्योंकि इन तीनों को मिलाकर बनता है सुनहरा त्रिकोण। अभी ये दूर हैं, इसलिए इनकी शक्तियां आपस में टकरा नहीं रही हैं।
हाँ?
मगर जैसे ही मैं इन्हें भयानक लोक में एक त्रिकोण श्रृंखला में रखूंगी, उससे एक सुनहरा त्रिकोण बन जाएगा और उसमें से निकलेगी 300 गुना ज्यादा ऊर्जा शक्तियां, जिसे मैं अपने शरीर में समा लूंगी और बन जाऊंगी सबसे ज्यादा शक्तिशाली। और फिर बालवीर और रानी परी मिल भी जाएं तो भी मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती।
वाह, हो आप महान परी भयंकर, हो आप सर्वशक्तिमान, बिल्कुल मेरी तरह। रचाया आपने क्या कमाल का खेल।
बस अब इंतजार है कुतुब मीनार और जल महल के भयानक लोक तक आने का।